Hey guys, welcome back to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में हम पार्टी वेयर कुर्ते का एक नेक डिज़ाइन बनाएंगे। इसके लिए मैंने ये एक V-Shape नेक पहले से ही काट के कपड़े के ऊपर चिपका लिया था और अब हम इसे जो एक्स्ट्रा कपड़ा है अंदर की तरफ फोल्ड करके कच्चा टांका लगाएंगे और इसका सेंटर मार्क करेंगे। इसके साथ ही एक मैंने ये 1.2 इंच चौड़ी कपड़े की एक पट्टी ले ली है। इसे हम बीच में से इस तरीके से फोल्ड करके बीच में एक कच्चे टांके से सिलाई लगा देंगे सीधी सीधी। तकरीबन आधे इंच चौड़ी हमें एक ये पट्टी बना के तैयार करनी है डिज़ाइनिंग के लिए। अब हमें इसका पैनल बनाना है। ये नेक मैं पैनल वाला बना रही हूँ, तो इसके लिए मैंने ये कपड़ा लिया है और कुर्ते वाला ही कपड़ा है ये, और इसके नीचे मैंने फ्यूज़ पेपर चिपका लिया है इसको थोड़ा सा स्टिफ करने के लिए। अब ये देखिए 1.5 इंच की दूरी पे इस तरीके से तिरछी लाइंस मैं यहाँ पे ड्रॉ करूँगी। इस कपड़े के ऊपर मैंने फ्यूज़ पेपर चिपकाया है, पर आप चाहें तो बिना फ्यूज़ पेपर चिपकाए भी ये डिज़ाइन बना सकते हैं, लेकिन फ्यूज़ पेपर चिपकाने के बाद सफाई जो है वो बहुत ज़्यादा आ जाती है डिज़ाइन में। अब हम इसके ऊपर पट्टी लगाएंगे जो कि हमने तैयार की थी, तकरीबन आधा इंच चौड़ी, इस तरीके से बिल्कुल बारीक बारीक बखिया से हम इस पे ये पट्टी लगाएंगे। ये देखिए बिल्कुल जो हमने लाइन ड्रॉ की थी उसके ऊपर ही हमें ये पट्टी लगानी है। इसी तरह से हम सारी की सारी लाइंस को ये पट्टी लगा के कवर कर देंगे। ये देखिए इस तरह से हमने तिरछी तिरछी पट्टियाँ लगा दी हैं। अब हम इसका कच्चा टांका उधेड़ देंगे। ये लेस मैंने ली है डिज़ाइनिंग के लिए और बहुत ही कॉमन ये लेस है जो कि आजकल बाज़ार में बहुत इजीली आपको मिल जाएगी। आप में से बहुत लोगों ने मुझसे पूछा था कि मैं अपनी लेसेस कहाँ से लेती हूँ, तो मैं अपनी लेसेस किसी भी नॉर्मल लेस वाली शॉप से ले लेती हूँ, लेकिन आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा। बहुत अच्छी अच्छी लेसेस मार्केट में अवेलेबल हैं। अगर आप थोड़ा सा टाइम निकाल के जाएंगे तो अपनी पसंद की बहुत सारी लेसेस वहाँ से लेके आ सकते हैं और अपने कुर्ते पे डिज़ाइंस बना सकते हैं। अब इस पैनल को कंप्लीट करने के लिए इसके बीच में मैं ये बारीक वाला गोटा लगा रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको जो डिज़ाइन थोड़ा सोबर रखना है तो आप गोटा मत लगाइए, पर मुझे थोड़ा सा ब्राइट बनाना है अपने डिज़ाइन को। तो ये देखिए मैंने इसके बीच में इस तरीके से गोटा लगा दिया है। और अब हम इस पैनल को कुर्ती के फ्रंट हिस्से पर अटैच करेंगे। अटैच करने के लिए हमें सबसे पहले इस गले के निशान लगाने हैं कि हमारा गला कहाँ तक आ रहा है, हमें ये देखना बहुत ज़रूरी है, ताकि जब हम इस पे पैनल अटैच करें तो वो गले से बाहर ना निकले और सारा का सारा डिज़ाइन अंदर दब जाए और सफाई से बने।
ये देखिए, इस तरीके से मैंने रफली गले का निशान लगा लिया। अब इसके ऊपर हमें ये पैनल इस तरीके से रखना है। तो जो हमने निशान लगाए थे उसका थोड़ा थोड़ा ऊपर तक ही हमें इसको रखना है। और इस तरीके से बिल्कुल सेंटर में एक सिलाई लगा के इसको पहले इस तरह से अटैच कर लेंगे। अब हमें इसके चारों तरफ लेस लगानी है। तो आपको जितना चौड़ा ये पैनल चाहिए आप उतना रख के बाकी सारा दबा सकते हैं इस तरीके से। मैं थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा ही दबा रही हूँ ये पैनल, ये देखिए। और अब यहाँ पे कोना बनाएंगे, तो कोना बनाएंगे इस तरीके से। आप देख सकते हैं कितना इजी है कोना बनाना यहाँ पे, इस तरीके से। इस कोने को बिल्कुल एंड तक हमें नहीं सिलना है क्योंकि हमें इसके अंदर अभी एक और लेस लगानी है, दबा के हमें लगानी है, तो इसलिए अगर हम कोने पे पूरा एंड तक सिल देंगे तो आ, लेस दब के नहीं लगेगी। इस तरीके से ये लेस हमने ऊपर तक लगा देनी है। अब ये मैं गोटा पत्ती वाली लेस ले रही हूँ, ये ट्रायंगुलर शेप लेस ले रही हूँ। आप चाहें तो इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं, पर ये थोड़ा सा हैवी सूट में बना रही हूँ तो इसलिए ये लेस मैंने इसके अंदर दबा के इस तरह से लगा दी है। और इसे हम चारों तरफ दबा के अच्छे से अटैच करेंगे। ये देखिए, आप चाहे तो मोतियों वाली लेस भी यहाँ पे लगा सकते हैं। ये हमारा पैनल तैयार हो गया है। अब हम इसके ऊपर गला पलटेंगे। तो जो गला मैंने तैयार करके रखा था उसी को मैं इसके ऊपर इस तरह से रख दूंगी और जैसे हम नॉर्मल गला बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह से हमें ये गला इसके ऊपर सिल देना है। बुकरम के साथ साथ सिलाई लगानी है और अंदर से एक्स्ट्रा कपड़ा कट करके इसे पलट देंगे। ये देखिए, गला मैंने इसके ऊपर बना दिया है और इसे अच्छे से प्रेस कर दिया है। आप चाहें तो दुपट्टा भी इसी लेस का इस्तेमाल करके तैयार कर सकते हैं। कुछ डिज़ाइनर दुपट्टों के वीडियोस मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक्स दे दूंगी, आप वहां पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियोस के रेगुलर अपडेट्स मिल सकें। तो guys, thank you so much for watching. Bye bye.